दोस्तों, हीरो मोटो कॉर्प, बजाज और टीवियस, इंडिया की ऐसी कमपनीज हैं जिनको दुनिया की टॉप टूविलर कमपनीज में गिना जाता है। लेकिन जापान की होंडा, सुचकी और कावासा की जैसी टूविलर कमपनीज की टेकनोलजी और जॉइंट विंचर के बिना यह करिश्मा कर पाना पॉस्बल नहीं था। क्योंकि हमारे पास न तो टेकनोलजी थी और ना ही रिसर्च और डेवलेप्मेंट की बुनियादी सुविधाएं। हम मजबूर थे उन विदेशी कमपनीज की सारी शर्तों को मान कर उनके साथ काम करने के लिए। लेकिन जैसे ही इंडियन कमपनीज को यह लगा कि अब उन्हें सहारी की जरूरत नहीं है तो किसी न किसी मुद्दे को आधार बनाकर वह ज्वाइंट विंचर से अलग हो गए। ऐसा ही एक दिल्चस्क किस्सा है हीरो ग्रूप और होंडा मोटर्स के बीच का लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इतना सक्सेस्फुल पार्टनर्शिप होने के बवजूद भी हीरो ग्रूप और होंडा मोटर्स अलग क्यों हो गए। इंडिया ही नहीं बलकि दुनिया की सबसे बड़ी साइकल बनाने वाली कमपनी बन गई। फिर उन्हें लगा कि दुनिया टू विलर इंडस्ट्री में काफी तेजी से ग्रो कर रही है। लेकिन इंडिया तो अभी भी स्कूटर और मोपेट पर ही अटका हुआ है। और इस साल 1984 में उन्होंने होंडा मोटर्स को एक प्रपोजल भेजा और साथ मिलकर बाइक बनाने की बात रखी। एक्चुली इस डील में होंडा को भी अपना फायदा दिखा क्योंकि हीरो के जरिये उन्हें इंडिया जैसे बड़े मार्केट में एंटर करने का मौका मिल रहा था 80's के दोर में किसी भी विदेशी कंपनी को इंडिया में अकेले बिजनस करने के इजाजत नहीं थी। फिर हीरो और होंडा के बीच जॉइंट वेंचर में काम करने पर बात बन गई और साथ में उनके बीच एक NOC भी साइन हुआ कि फ्यूचर में कभी भी दोनों कंपनी एक एक फ्यूल एफिसियंट और रिलाइबल बाइक की बन गई जिसमें बाइक की बाड़ी बनाने का जिम्मा हीरो का था और इंजन की सप्लाई होंडा को करनी थी। इसके बाद स्प्लेंडर और पैसन जैसे कुछ पापलर बाइक ने हीरो होंडा की पोजीशन को और मजबूत चल ला था तो 2010 में मुझाल साहब होंडा से अलग क्यों हो गए असल में ऊपर से तो चीजें अच्छी नजर आ रही थी लेकिन अंदर ही अंदर मैनेजमेंट के बीच कुछ बातों को लेकर लंबे समय से प्रॉब्लम्स चल रही थी जिसमें दो मुद्दे ऐसे थे जो कंप्टीशन करने के लिए साल 1999 में हुंडा मोटर साइकल एंड स्कूटर इंडिया नाम की एक अलग कंपनी शुरू कर दी और एक्टिवा नाम से एक स्कूटर भी लांच कर दिया जो कि हीरो के साथ हुए उनके एग्रिमेंट के बिलकुल खिलाफ था और दूसरा रीजन य जैसे डेवलप्ट कंट्रीज में बेज कर अच्छा प्रॉफिट कमा रहा था मुझाल सहाविया बात समझ गये थे कि इंटरनेशनल मार्केट में जो पोजीशन वह चाते हैं उसके लिए उन्हें अपना खुद का इंजन डेवलप करना ही बढ़ेगा और इसलिए हीरो अप कर खड़ा था दोस्तों आईए अब चलते हैं अपनी कहानी के क्लाइमेक्स में और जानने की कोशिस करते हैं कि होंडा से अलग होकर हीरो ने अपने आपको खड़ा कैसे किया उनकी अपनी एक ब्रेंड इमेज कैसे बनी और मोस्ट इंपोर्टेंटली उनके फाइनेंसियल क बदल कर हीरो मोटो कॉर्प कर दिया और डी मर्जर के समय एक एग्रिमेंट हुआ कि साल 2014 तक होंडा अपने इंजन और टेकनॉलजी का सपोर्ट हीरो को देता रहेगा जिसके बदले में हीरो को उन्हें रॉयल्टी बोनस देना पड़ेगा और साथ ही मोटर साइकल को हीरो ह चैलेंजिस को ओवर कम करते हुए साल 2014 में राजस्थान के निम्राना में अपने पहले प्रोडक्शन यूनिट को शुरू कर दिया साथ ही जैपूर में एक वर्ड क्लास आरेंडी सेंटर की भी निव रगदी जो साल 2016 में 850 करोड की लागत से बनकर तयार हुआ इसकी अलाम क्योंकि हीरो को लोग एक साइकल बनाने वाली कंपनी के लिए जानते थे मोटर साइकल तो होंडा के नाम पर भिगती थी अब हीरो को जरूरत थी अपने ब्रैंड इमेज को मजबूत करने की उन्हें होंडा से अलग अपनी पहचान एक स्टैंडेलोन कंपनी के रूप में की चुनोती थी इसलिए एक नया लोगो और एक नई टैग लाइन हम में है हीरो से कंपनी का री ब्रेंडिंग शुरू किया गया जिसमें यूथ को टारगेट करते हुए हीरो मोटो कॉर्प को एक कस्टमर सेंट्रिक ब्रेंड के रूप में पेश किया गया हीरो मोटो कॉर्प का नया लोगो और ब्रेंड आइडेंटिटी ब्रिटिस की एक फेमस फर्म वोल फॉलिंस ने डबलब किया हीरो ग्रुप ने यहाँ पर भी बाजी मार ले और लोगों का भरोसा जितने में काम्याब हो गए अब इतना सब कुछ जानने के बाद आप हीरो मोटो कॉर्प के फाइनेंसियल परफॉर्मेंस और सेल्स फीगर को भी जरूर जानना चाहेंगे कि आखिर होंडा से अलग होकर फायता हुआ या नुकसान तोस्तों होंडा मोटर्स एक मल्टीनेशनल कमपनी है जो इंडिया के अलामा पूरी दुनिया में अपने टू विलर्स और फोर विलर्स के साथ मौजूद है जबकि हीरो मोटो कॉर्प ने होंडा से अलग होने के बाद अपना ग्लोबल एक्ष्पेंसन सुरू किया था और आज 40 देसों तक अपनी पहुच बना पाया है होंडा से अलग होने के बाद हीरो मोटो कॉर्प का नेट वर्थ लगभग 7 बिलियन डॉलर्स था जो आटो सेक्टर की लंबी मंदी और कोविट के बावजूद भी आज लगभग 7.5 बिलियन डॉलर्स है जो कंपनी के कंसिस्टेंट परफॉर्मिंस को दिखाता है और वही होंडा मोटर्स का नेट वर्थ साल 2011 के 55 बिलियन डॉलर्स से घट कर 45 बिलियन डॉलर्स हो गया है और दोस्तों हीरो होंडा जब मिलकर काम कर रहे थे तो 50% से भी जादा इंडियन टूविलर मार्केट पर उन्ही का कबज़ा था जबकि साल 2022 के सेल्स डेटा के हिसाब से दे होंडा की युनिट बेची गई थी और जहां हीरो होंडा के कुल इंप्रोईज की संख्या लगभग 6000 हुआ करती थी आज हीरो मोटो कॉर्प अकेले ही 8600 लोगों को रोजगार देती है हीरो मोटो कॉर्प के आज इंडिया में 6 और बांगलादेश और कोलंबिया में एक प् प्लेजर, मेस्ट्रो और डेस्टिनी जैसे स्कूटर्स भी पोर्टफोलियो में मौजूद हैं और दोस्तों साल 2019 में हीरो ने 7.8 मिलियन बाइक्स बेच कर दुनिया में सबसे ज़्यादा बाइकस बेचने का रिकॉर्ड बनाया था इसके साथ ही यह 100 मिलियन टूविलर बन पर आता है और होंडा मोटर्स की एक्टिवा इस सेग्मेंट की मार्केट लीडर है समय की मांग को देखते हुए हीरो ने एक मोबाइल एप भी लांच किया है और साथ ही डिश्टल मार्केटिंग में भी अच्छा खासा निवेश कर रही है तो दोस्तों उम्मीद है कि इस वीडियो से भी आपको कुछ नई जानकारी मिली होगी थैंक्स फर वाचिंग